तमिलनाडु के डिप्टी सीएम udhayanidhi stalin को पहले सनातन से डर लगता था, अब उन्हें हिंदी से डर लगने लगा है। हिंदी देश की राजभाषा है और साथ ही हर क्षेत्रीय भाषा अपने आप में सशक्त है, लेकिन उदयनिधि को लगता है कि हिंदी क्षेत्रीय भाषाओं की पहचान मिटा सकती है। दरअसल उदयनिधि हिंदी विरोध करके अपना वोट बैंक बढ़ाने में लगे हैं।
If we fail to protect our language, then Hindi.
ये तमिलनाडु के डिप्टी सीएम udhayanidhi stalin हैं, जिनके टारगेट पर अब हिंदी भाषा है।
Sadly, many other states in North India do not even have their own film industry.
मंच पर खड़े होकर खुलेआम तमिलनाडु के deputy CM Hindi को क्षेत्रीय भाषाओं का काल बता रहे हैं, Hindi के खिलाफ विवादित बयान दे रहे हैं।
If we fail to protect our language, then Hindi will take over our culture. Sadly, many other states in North India do not even have their own film industry. If we fail to protect our language, then Hindi will take over our culture and erode our identities.
कुछ वक्त पहले udhayanidhi stalin ने सनातन के खिलाफ जहर उगला था और अब हिंदी के खिलाफ जहर उगला है, ये बताते हुए कि अगर राज्य अपनी भाषाओं की रक्षा करने में विफल रहे तो हिंदी उनकी जगह ले लेगी, क्षेत्रीय भाषाओं की पहचान मिट जाएगी।
If we fail to protect our language, then Hindi will take over our culture and erode. If we fail to protect our language, then Hindi will take over our culture and erode our identities.
दरअसल 2 नवंबर को कोझिकोड में हुए साहित्य महोत्सव में बतौर गेस्ट udhayanidhi stalin शामिल हुए।
Have their own film industry.
इस दौरान उदयनिधि ने south और नॉर्थ इंडिया की film industry की तुलना की, मगर इसी बीच Stalin ने क्षेत्रीय भाषाओं का जिक्र करते हुए बताया कि कैसे हिंदी सभी स्थानीय भाषाओं पर हावी होती जा रही है।
If we fail to protect our language, then Hindi will take over our culture and erode our identities.
उदयनिधि के इस बयान पर राजनीतिक दलों की प्रतिक्रिया भी सामने आई।
वो कोई इस तरह की तमिल भाषा के लिए डिमांड कर रहे हैं तो उनका उस भाषा के प्रति प्रेम है, लेकिन हिंदी से हमें प्रेम है क्योंकि हम उस भाषा में पले बढ़े हैं। तो जाहिर सी बात है, सरकार को सारी भाषाओं को बचाने के लिए, जो लोकल लैंग्वेज है किसी स्टेट की, उसको बचाने के लिए, उसके उत्थान के लिए सरकार को सामंजस्य तो बिठाना पड़ेगा।
तमिलनाडु के मुख्यमंत्री mk stalin के बेटे udhayanidhi stalin अपने विवादित बयानों के चलते हमेशा सुर्खियों में रहते हैं। जिस तरह उदयनिधि ने हिंदी भाषा पर टीका टिप्पणी की है, ठीक उसी तरह सनातन धर्म पर विवादित बयान दिया था। सनातन को खत्म करने की बात कही थी, जिसका पूरे देश भर में विरोध हुआ।
If we fail to protect our language, then Hindi will take over our culture and erode our identities.
Bureau report, Zee Media.
Zee News.